हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का b_ed course के mission one way चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे b ed 1st year में या फर्स्ट सेमेस्टर का जो है Childhood and Growing Up paper में मानसिक विकास के बारे में देखेंगे, जिसमें तीनों अवस्थाओं को आज हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, तो इसलिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखना ताकि आप लोगों का एक ही वीडियो में मानसिक विकास जो होता है वो शैशवावस्था में किस प्रकार से विकास होता है, बाल्यावस्था में किस प्रकार से विकास होता है और किशोरावस्था में किस प्रकार से विकास होता है, तो ये तीनों जो है पॉइंट वो कवर हो जाए कवर हो जाएगा। ठीक है, इससे पिछले वीडियो में हम लोग शारीरिक विकास को देखे थे। शारीरिक विकास में भी वो तीनों जो है शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था किस प्रकार से होता है वो तीनों को उसमें भी देख लिए थे। ठीक है, तो आप लोगों का जो है कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर होते जाएगा। तो आज हम लोग मानसिक विकास किस प्रकार से बालकों में होता है उसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। ठीक है, और जो साथी मेरे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ जो है इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से b.ed के टॉपिकों को आसान और सरल भाषा में अच्छे नंबर के साथ आप लोगों की तैयारी एग्जाम की दृष्टि से कराई जाती है। और आप लोगों का जो है कमेंट जरूर करें, क्योंकि आप लोगों का कमेंट ही हमें जो वीडियो बनाने में प्रेरित करता है। ठीक है, तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं मानसिक विकास यानी mental development. और जो साथी मेरे पिछले वीडियो को नहीं देखे हैं शारीरिक विकास, उसको भी देख लें। ठीक है, क्योंकि शारीरिक विकास और मानसिक विकास जो है उसके बाद फिर हम लोग आगे फिर और भी जो है कई सारे विकासों को देखते जाएंगे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं मानसिक विकास को, mental development. ठीक है, मानसिक विकास कैसे बढ़ता है? तो मानसिक विकास जो होता है वो जैसे जैसे बालकों का बढ़ता है तो वो मानसिक विकास बढ़ते जाता है। ठीक है, तो सबसे पहला हम लोग देखेंगे शैशवावस्था में मानसिक विकास, फिर बाल्यावस्था में मानसिक विकास और किशोरावस्था में मानसिक विकास। ठीक है, और हाँ, जिन लोगों को b.ed से संबंधित किसी भी पेपर का नोट चाहिए तो आप लोग इस नंबर पर contact कर सकते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं कि मानसिक विकास क्या होता है, mental development क्या होता है, इसका अर्थ देखेंगे। मानसिक विकास यानी mental development क्या होता है, ठीक है, इसका अर्थ देखते हैं। मानसिक विकास से तात्पर्य होता है कि बालकों की समझ, जब बालकों में सोचने समझने की क्षमता अगर विकसित होने लगती है तो हम कहते हैं कि उस बालकों का मानसिक विकास विकास जो है हो चुका है। ठीक है, जन्म के समय शिशु में मानसिक विकास का स्तर शून्य होता है। जब बच्चा जन्म लेता है तो उस समय मानसिक विकास शून्य होता है, यानी कुछ भी नहीं रहता, जीरो रहता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है उन्हें नए नए अनुभवों को ग्रहण कर करके मानसिक विकास होता है। जैसे जैसे बच्चा जन्म ले, जैसे जैसे बच्चा जो है विकास करता है यानी उसका उम्र बढ़ता है तो उसका जो है सोचने समझने की क्षमता, ठीक है, नए नए अनुभव ग्रहण करने की क्षमता से उनका मानसिक विकास बढ़ता है। मानसिक विकास का संबंध बौद्धिक क्षमता से होता है। मानसिक विकास का संबंध किससे है? बौद्धिक क्षमता से, यानी मानसिक विकास किस, बौद्धिक का जब विकास होगा है ना, तो मानसिक विकास होगा। ठीक है, जिसमें चिंतन करने की क्षमता, ठीक, तर्क करने की क्षमता, याद रखने की क्षमता, समस्याओं को सुलझने की क्षमता, योग्यता आदि क्षमताओं का विकास होता है। देखिए, मानसिक विकास का मतलब क्या हुआ कि बच्चे जब चिंतन करने लगते हैं, ठीक है, यानी थिंकिंग करने लगते हैं, तर्क करने लगते हैं, याद करने लगते हैं, समस्याओं का समाधान करने लगते हैं, इन सभी का जब योग्यता का विकास होता है तो हम कहते हैं कि उसका मानसिक विकास जो है हो चुका है। ठीक है, आगे देखते हैं, तथा साथ ही साथ उनके मानसिक शक्तियों और योग्यताओं भी धीरे धीरे पूर्ण विकास हो जाती है। वो मूर्त और अमूर्त रूप से चिंतन करना प्रारंभ कर देते हैं। मूर्त और अमूर्त रूप से, मूर्त का मतलब जिन चीज़ों को सामने से देख के जो है उनके बारे में सोचते समझते हैं उन्हें मूर्त कहते हैं, और जिनके बारे में आ, उनके जिनके बारे में वो सोचते हैं, कल्पना करते हैं, उसे हम लोग अमूर्त कहते हैं। तो वो मूर्त चीज़ों और अमूर्त चीज़ों के बारे में भी उसने चिंतन मग्न करने लगते हैं, ठीक है। अतः मानसिक विकास एक ऐसा विकास है जो जन्म से परिपक्वन तक निरंतर चलते रहता है। देखिए, जन्म से लेकर परिपक्वन तक जो चलता है वो मानसिक विकास होता है, यानी जन्म से परिपक्वन मैच्योरिटी तक चलेगा, ठीक है। जबकि हम लोग शारीरिक विकास जो देखे थे वो कब तक हुआ था, वो गर्भ गर्भधारण से लेकर किशोरावस्था तक होता था, ठीक है। आइए, इसका परिभाषा जो दिया था वो दिया था जेम्स ड्रीफर के अनुसार। जेम्स ड्रीफर ने इसका परिभाषा दिया था किसका, मानसिक विकास का। व्यक्ति के जन्म से परिपक्वता तक की मानसिक क्षमताओं एवं मानसिक कार्यों के उत्तरोत्तर प्रकटन एवं संगठन की प्रक्रिया को मानसिक विकास कहा जाता है। इसको आप याद कर लीजिएगा जेम्स डिफर के अनुसार, ठीक है, परिभाषा को। चलिए आइए शुरू करते हैं। मानसिक विकास की कुछ विशेषताओं को देख लेते हैं सबसे पहले हम लोग, ठीक है। तो मानसिक विकास की कुछ विशेषताओं को देखने के बाद तब हम लोग शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था की एक एक करके देखेंगे। सबसे पहला जो विशेषता है मानसिक विकास का, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछता है, एक नंबर में है, मानसिक विकास शिशुओं की आयु के साथ बढ़ता है। ये बात तो सही है कि जैसे जैसे शिशुओं की आयु बढ़ेगा उसका मानसिक विकास बढ़ेगा। सामान्यतः जन्म के बाद के समय में शिशु की वस्तुओं का संप्रतः विकसित हो जाता है, जिसमें ढाई से तीन वर्ष तक बालक कुछ विशेष स्मृति चिन्ह विकसित करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। जैसे अगर हम बालकों को बोलते हैं कि कलम, तो उसका दिमाग में कलम का चित्र बन जाता है, तो वो उस चीज़ को समझने लगता है। जैसे जैसे कोई बच्चा होता है, जब उसके माँ की आवाज़ सुनाई देता है तो उसके दिमाग में माँ की प्रतिमा बन जाती है। तो यहाँ पे हम ये देखें कि ढाई से तीन वर्ष तक का जो बालक होता है वो स्मृति को, अपनी यादों को चिन्हों के माध्यम से समझता है, ठीक है। तो जैसे जब माँ की आवाज़ को सुनता है तो माँ का उसका प्रतिमा जो है, माँ का जो चेहरा जो है उसके जो है मस्तिष्क में क्या हो जाता है, याद आने लगता है, ठीक है। तो वहाँ पे फिर बच्चा रोना शुरू करता है जैसे माँ की आवाज़ सुनता है। तो यहाँ पे ये देखेंगे कि उस वो जो है याद कैसे करता है, चिन्हों के माध्यम से, ठीक है। जैसे परिपक्वन की ओर आगे बढ़ता हो, धीरे धीरे यहाँ पे जो है बच्चा परिपक्वन की ओर आगे बढ़ता है। मानसिक विकास की आयु भी बढ़ती जाती है, इसमें मानसिक विकास की आयु भी जो है बढ़ती जाती है। तो हम लोग ये देखिए पहला नंबर पॉइंट, मानसिक विकास शिशुओं की आयु के साथ बढ़ता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे आवश्यकताओं एवं अभिरुचियों का विकास। बच्चे जैसे जैसे बढ़ेंगे उसकी आवश्यकताएं और अभिरुचियां भी बढ़ती जाएगी, ठीक है, नीड्स एंड इंटरेस्ट। बाल सामान्य बालक जन्म के दो सप्ताह से दो साल की अवधि में वह मूलतः उन्हीं आवश्यकताओं को देखते हैं जो भूख प्यास से संबंधित होता है। सही बात है, जब बालक जो है दो सप्ताह से लेकर, यानी कि कह सकते हैं कि दो सप्ताह का मतलब हुआ आपका पंद्रह दिन, है ना, पंद्रह दिन का जन्म का बालक और दो साल तक की अवधि तक का बालक जो होता है उन्हीं चीज़ों को देखता है जो उनके लिए ज़रूरत है। जैसे उन्हें भूख लगे तो वो रोने लगेगा, ठीक है, वो खिलौने को जो है उसको मिल जाएगा तो वो क्या इतना खुश हो जाता है, ठीक है। तो वो अपना भूख प्यास से संबंधित ही वो चीज़ों को अपना क्या करता है, आवश्यकताओं को अपनी रुचियों के अनुसार खोजता है, जिनमें उनमें मानसिक विकास से संबंधित विकास होता है और उससे जो है वो उसका धीरे धीरे मानसिक विकास होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तीसरा नंबर में है नए विचार एवं चिंतन शक्ति का विकास। अब बच्चा जैसे जैसे बड़ा होगा उसमें नए विचार जो है आने लगेंगे, नए चिंतन का विकास होने लगेगा। आइए देखते हैं इस पॉइंट को। मानसिक विकास के साथ ही बालकों के मस्तिष्क में नए नए विचार एवं चिंतन आने लगते हैं, ठीक है। बालक किसी घटना का विश्लेषण कर उसमें संबंधित नए अनुभव प्रदान करने की क्षमता विकसित हो जाती है। बच्चे जब धीरे धीरे बड़े होते हैं तो वो किसी घटना को समझते हैं और उनका चिंतन मग्न करने लगते हैं, उनका जो है फिर मानसिक विकास होना शुरू हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है योजना बनाने की क्षमता, ठीक है। नेक्स्ट विशेषता यह है योजना बनाने की क्षमता। मानसिक विकास होने से बच्चों में योजना बनाने की क्षमता का विकास हो जाता है, ठीक है। बात सही है कि मानसिक विकास जब होगा तो बच्चों में योजना बनाने की क्षमता जो है वो हो जाएगा, प्लानिंग करना शुरू कर देता है। वो वर्तमान में तथा भविष्य में किए जाने वाले कार्यों का योजना बनाकर कार्यों की क्षमता विकसित हो जाती है। ये सभी जो हम लोग देखें कि बाल मानसिक विकास की विशेषताओं को देखे थे, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे शैशवावस्था में मानसिक विकास, ठीक है। कौन सा अवस्था में? शैशवावस्था में मानसिक विकास यानी mental development in infancy, ठीक है। शैशवावस्था हम लोग जानते हैं शैशवावस्था की आयु कब से कब होती है, जीरो से लेकर दो वर्ष तक, यानी जन्म से लेकर दो वर्ष तक की आयु शैशवावस्था कहलाती है, ठीक है। शैशवावस्था से तात्पर्य है कि जन्म से दो वर्ष तक की अवस्था को शैशवावस्था कहते हैं, ठीक है। नवजात शिशु पहले किसी भी तरह के उद्दीपनों का अर्थ नहीं समझता है, यानी किसी भी प्रकार के समस्या, उद्दीपन का मतलब समस्या, स्टिमुलस, किसी भी तरह की समस्या को वो नहीं समझता है, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे उम्र बीतने के साथ उनका मानसिक विकास होता है, होता जाता है, उनकी समझ विकसित हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे समझाने वाली बात नहीं है, हम लोग इसको जानते भी कि जैसे जैसे उसका मानसिक विकास बढ़ेगा तो उसने उसका जो है उम्र बढ़ेगा तो वैसे वैसे मानसिक विकास भी बढ़ेगा, ठीक है। तो शैशवावस्था में मानसिक विकास मुख्य तत्व निम्नलिखित है। जिस प्रकार हम लोग शारीरिक विकास में देखे थे कि कौन कौन से तत्व थे जिसके कारण शारीरिक विकास हो रहा था, उसी प्रकार मानसिक विकास में भी देखेंगे कि कौन कौन से घटक है जिसके द्वारा बालकों का शैशवावस्था में मानसिक विकास होता है, ठीक है। तो पहला नंबर समझ का विकास, ठीक है। एक नंबर क्या है, समझ का विकास, ठीक है, याद रखेंगे समझ का विकास। नवजात शिशु सबसे पहले अपने माता पिता को पहचानता है। जब बच्चा जन्म लेता है तो सबसे पहले अपने माँ को पहचानता है, फिर पिता को पहचानता है। तो माता पिता को सबसे पहले वो पहचानता है, ठीक है।
यहाँ तक कि माँ की आवाज़ यानी ध्वनि के सुनते ही वो जो है आ, क्या हो जाता है, उसके वो जागृत हो जाता है और वो रोने लगता है, ठीक है। फिर परिवार के अन्य सदस्यों को पहचानता है तथा बालक धीरे धीरे पाँच से छः महीने का हो जाता है तो वह खिलौने एवं कपड़ों को भी पहचानने लगता है। बारह महीने की उम्र हो जाने तक बालक उद्दीपनों एवं व्यक्ति व्यक्तियों की विभेद करना सीख जाता है। देखिए, ये पहचानने का मतलब क्या हुआ कि कहीं ना कहीं उसके मस्तिष्क में ये सभी चीज़ें बैठने लगता है, यानी मानसिक विकास होने लगता है। जब मानसिक विकास होगा तो वो चीज़ों को पहचानेगा, ठीक है। तो जैसे हम लोग भी देखते हैं कि जैसे कोई भी चीज़ को समझते हैं तो उसका जो है पहचानते तब समझते हैं, ठीक है। तो बालकों का यहाँ पे समझ कब विकसित होगा, जब वो वस्तुओं को पहचानेगा। तो जब बच्चे जन्म लेते हैं तो उसका सबसे पहले वो माता पिता को पहचानते हैं, फिर वो जो है पाँच से छः महीना होने के बाद जो है अन्य सदस्यों को पहचानते हैं, फिर वो खिलौने, कपड़ों को और बारह महीने तक यानी एक साल की उम्र तक जो है वो किसी भी समस्याओं को व्यक्तियों में विभेद करना धीरे धीरे वो सीखना शुरू करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वजन का संप्रत्यय, कॉन्सेप्ट ऑफ वेट। शिशु को भार का ज्ञान ठीक से नहीं होता है, ठीक है। शिशु भार के मात्रा का अंदाज वस्तु के आकार से होता है। उन्हें लगता है कि बड़े आकार की सभी वस्तुएं छोटे आकार की सभी वस्तुओं से भारी होती है। देखिए, उन्हें ये लगता है कि जितने भी बड़े वस्तुएं होती है वो छोटे आकार की वस्तुओं से अधिक भारी होती है, ठीक है। लेकिन हम लोग कुछ वस्तुओं ऐसे भी देखते हैं जिसमें हाइट तो बड़ा होगा लेकिन उसका वजन उतना नहीं होता है। लेकिन बच्चों को ये लगता है कि जो बड़े चीज़ होते हैं, क्योंकि उसके दिमाग में वो कॉन्सेप्ट बैठा हुआ है कि जो बड़े चीज़ होते हैं वो उसका भार ज़्यादा होगा और जिस जो बच्चा छो, जो छोटा चीज़ होती है उसका भार कम रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे उस संप्रेतों को भी वो क्या करता है, जागृत करके उनका मानसिक विकास बढ़ता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग तीसरा नंबर देखते हैं, समय का संप्रत यानी कॉन्सेप्ट ऑफ टाइम। शिशुओं को समय का ज्ञान नहीं होता है, शिशुओं को जो है समय का ज्ञान नहीं होता है, ठीक है, ये बात सही है। वो परि, घर में परिवार के सदस्यों के द्वारा सुबह, दोपहर, शाम, रात, दिन, आठ बजे, दस बजे, इन सभी का अर्थ नहीं समझते हैं। जब घर में उन्हें जो है सुबह, शाम, दोपहर, आठ बजे, दस बजे, ये सभी टाइम बताया जाता है तो इन सभी चीज़ों को वो नहीं समझते हैं, लेकिन धीरे धीरे जो है वो इन सभी चीज़ों को समझते हैं और उनका संप्रत्यय का विकास होता है। चौथा नंबर में आत्मसंप्रत्यय यानी सेल्फ कॉन्सेप्ट। शिशु अपने अपने आप के बारे में एक प्रतिभा बना लेते हैं, जैसे आत्मसंप्रत्यय कहते हैं। इस संप्रत्यय में शिशु अपना चेहरा आईना में देखता है, फिर वो अपनी प्रतिभा बना लेता है। जैसे कि इसमें हम लोग देखते हैं कि शिशु जो होता है अपना प्रतिभा जो होती है, अपनी प्रतिमा जो होती है वो क्या होता है, अपना चेहरा जो होती है वो किसमें देखता है, आईना में देखता है और वो अपना जो चेहरा है वो क्या होता है, बना लेता है, ठीक है। पाँच पांचवा नंबर देखते हैं यौन भूमिका संप्रत्यय, ठीक है। नवजात शिशु को यह ज्ञात नहीं होता है कि लड़का तथा लड़की की आवाज़, वेशभूषा, व्यवहार में क्या अंतर होता है, लेकिन दो वर्ष की आयु तक मानसिक विकास खास स्तर पर आ जाता है। इसमें जो है ये देखेंगे कि दो वर्ष तक आते आते बालकों में जो है ये लड़का लड़की में विभेद करने की क्षमता यानी वेशभूषा के अनुसार जो है क्या अंतर होता है उसको वो समझ में नहीं आता है, ठीक है। धीरे धीरे फिर ये विकास जो है आगे बढ़ता है, मानसिक विकास। छः नंबर में सम, सामाजिक संप्रत्यय। नवजात शिशु में माता पिता के कार्यों एवं संयोगों के प्रति अनुक्रिया करने की क्षमता नहीं होती है, परंतु आठवें महीने में वह माता पिता द्वारा दिखाए गए संयोगों के प्रति विशेष अपनी प्रतिक्रिया होती है। जब बच्चा जन्म लेता है तो उस समय किसी भी प्रकार के संवेगों की जो प्रतिक्रिया नहीं होती है, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे वो जब बड़ा होता है तो वो संवेगों के प्रति जब कोई वस्तु को लाने बोलते हैं तो वो उन वस्तुओं को लेके आता है, ठीक है। तो ये संप्रत्यय विकसित होता है। तो हम लोग देखिए कि शैशवावस्था में जो मानसिक विकास होता है तो इन सभी पॉइंट को आप लोग याद रखना है, जैसे समझ का विकास, वजन का संप्रत्यय, समय का संप्रत्यय, आत्म संप्रत्यय, यौन भूमि का संप्रत्यय और सामाजिक संप्रत्यय। तो यहाँ पे हम लोग कई सारे कॉन्सेप्ट को यानी संप्रत्यय को देखें, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे कि बाल्यावस्था में मानसिक विकास कैसे होता है, ठीक है। तो mental development in childhood, मानसिक विकास बाल्यावस्था में, ठीक है। बाल्यावस्था से तात्पर्य है कि दो से बारह वर्ष तक की अवस्था से होता है। बाल्यावस्था जो होती है वो दो से बारह वर्ष तक की अवस्था होती है, जिसमें मानसिक विकास काफ़ी तेजी से होता है। बाल्यावस्था में मानसिक विकास को दो भागों में बांटा गया है, जैसे प्रारंभिक बाल्यावस्था में मानसिक विकास और प्रारंभिक बाल्यावस्था में मानसिक विकास जो होती है वो दो से छः वर्ष तक होती है, ठीक है। उत्तर बाल्यावस्था में मानसिक विकास यानी कि छः से लेकर बारह वर्ष तक की अवस्था होती है, ठीक है। तो इसको दो रूप में देखेंगे, प्रारंभिक बाल्यावस्था में मानसिक विकास, उत्तर बाल्यावस्था में मानसिक विकास, ठीक है। एक नंबर में देखते हैं प्रारंभिक बाल्यावस्था में मानसिक विकास, mental development in early childhood. प्रारंभिक बाल्यावस्था की अवधि दो वर्ष से छः वर्ष तक होती है। प्रारंभिक बाल्यावस्था की जो अवधि होती है वो दो से छः वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालकों के चिंतन एवं तर्क करने की प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है। देखिए इस अवस्था में जो होती है यानी प्रारंभिक बाल्यावस्था जो होती है वो दो से छः वर्ष तक की अवस्था होती है, ठीक है। इस अवस्था में बालकों में चिंतन एवं तर्क करने की प्रक्रिया का अध्ययन किया जाता है। इसमें जोड़ घटाव, गुणा भाग आदि जैसी प्रतिक्रिया करता है इसमें बालक, ठीक है। लेकिन इनके पीछे छिपे नियमों को वो नहीं समझ पाता है। देखिए वो जोड़ कर लेता है, घटा कर लेता है, गुना कर लेता है, लेकिन वो इनके नियमों को नहीं समझता है कि जोड़ कैसे हो रहा है, घटा कैसे हो रहा है, बस वो उस चीज़ को रटे जा रहा है, ठीक है। इस अवस्था में बालकों में उत्क्रमणीयता का गुण नहीं पाता है, रिवर्सिबिलिटी, वो चीज़ों को समझ तो लेता है लेकिन उस चीज़ों को वो याद कर लेगा लेकिन उन्हें समझ नहीं पाएगा, रिवर्सिबिलिटी, ठीक है, ये समझ नहीं पाता है। जैसे दो गुना दो चार होता है, लेकिन वो ये नहीं समझ पाता कि चार भागा दो दो भी होता है, ठीक है। तो ये ये चीज़ को वो नहीं समझेगा लेकिन इस चीज़ को वो समझ जाता है, ठीक है, यानी रिवर्सिबिलिटी का गुण उसमें नहीं पाया जाता है। आगे देखते हैं, इस अवस्था में बालकों में जीववाद का गुण पाया जाता है। जीववाद होता है एनिमिज्म। उन्हें लगता है कि सभी वस्तुएं जो होती है उसमें सजीव और निर्जीव में अंतर जो है समझ में नहीं आता है। उन्हें लगता है कि अगर मुझे चोट लगता है तो उन्हें फर्श की वजह से या फिर दीवार में लगने से या फिर किसी भी दरवाज़ा में लगने से जो है, चोट लगने से जो है, उस चोट लगने से मुझे दर्द होता है, ठीक है। तो वो उन सभी चीज़ों को सजीव समझता है और फिर जो है वो फर्श पर मारता है या दरवाजे पर मारेगा वो, ठीक है। तो इससे लगेगा कि जिससे उसे चोट लग रहा है, तो वो निर्जीव और सजीव को जो है अंतर समझ नहीं पाता है, वो जीव माद होते हैं या एनिमिज्म कहते हैं इसको हम लोग, अर्थात वो सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं समझ पाता है। इस अवस्था में बालक अन्वेषणात्मक प्रश्न करने लगते हैं। अन्वेषणात्मक प्रश्न मतलब खोजबीन वाला प्रश्न करने लगते हैं। ये क्या होता है, जिसको हम लोग बेतुकी का प्रश्न कहते हैं, ठीक है, जिसका कोई मतलब ही नहीं होता, जिस प्रश्न का कोई मतलब नहीं होता, इस तरह के जो है वो प्रश्न करने लगते हैं, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा नंबर देखते हैं, उत्तर बालावस्था में मानसिक विकास, ठीक है, mental development in later childhood. उत्तर बालावस्था की अवस्था 6 से 12 वर्ष तक की अवस्था होती है, ठीक है। इस अवस्था में मानसिक विकास प्रारंभिक बालावस्था से अधिक होता है, यानी इस अवस्था में जो मानसिक विकास होता है 6 से 12 वर्ष तक की अवस्था में जो मानसिक विकास होता है वो प्रारंभिक बाल्यावस्था के मानसिक विकास से अधिक होता है, ठीक है। इस अवस्था इस अवस्था में बालक में ठोस मूर्त चीज़ों यानी कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट से चीज़ों को समझ सकते हैं, वो जो है ठोस चीज़ों के बारे में समझने लगता है अब, ठीक है। वो चीज़ों को देखकर उनकी समझ विकसित हो जाती है, अब वो चीज़ों को देखकर उनके बारे में समझ विकसित होने लगता है, ठीक है। इसमें किसी समस्या के समाधान में वो सभी तरह के संभावित तार्किक समाधान, लॉजिकल सॉल्यूशन नहीं कर पाते हैं। बाल्यावस्था में बालकों की सूझबूझ, अभिरुचि आदि आदि काफ़ी विस्तृत हो जाती है। इसमें बालकों का नब्बे प्रतिशत मानसिक विकास हो जाता है, यानी कि इसमें सोचने समझने की क्षमता, तार्किक समाधान, लॉजिकल थिंकिंग, इन सभी चीज़ों का विकास जो है हो जाता है। और नब्बे प्रतिशत जो है मानसिक विकास जो होता है वो उत्तर बाल्यावस्था में बालकों का हो जाता है, ठीक है। इस अवस्था में बालक विद्यालय से, टेलीविज़न से जो कुछ नया सीखते हैं उन्हीं के आधार पर नया अर्थ जोड़कर वो शब्द बनाते हैं। वो बच्चे ये इस अवस्था में बच्चे जो है जहाँ से वो शब्दों को ग्रहण करते हैं, जैसे विद्यालय से, है ना, टेलीविज़न के माध्यम से उन सभी चीज़ों को ग्रहण करते हैं, शब्दों को ग्रहण करके जो है नए अर्थों को वो नए जोड़ के जो शब्द बनाते हैं, ठीक है। अब हम देखेंगे किशोरावस्था में शारीरिक विकास, ठीक है, यानी mental development in adolescence. किशोरावस्था में शारीरिक विकास कैसे होता है? किशोरावस्था से तात्पर्य होता है बारह से लेकर अठारह वर्ष तक की अवस्था को किशोरावस्था कहते हैं, ठीक है। इस अवस्था में लड़कों एवं लड़कियों की मानसिक क्षमता का विकास चरम सीमा पर होता है। इस अवस्था में जो है लड़कों एवं लड़कियों का जो मानसिक विकास होता है वो बहुत ही उच्च स्तर का होता है, ठीक है। किशोर अवस्था में परिकल्पनात्मक एवं निगमनात्मक चिंतन विकास हो जाता है। देखिए परिकल्पनात्मक चिंतन क्या होता है, जिस पे हम लोग हाइपोथेटिकल एंड डिडक्टिव थिंकिंग कहते हैं। परिकल्पनात्मक चिंतन का मतलब जब जब उसके सामने में कोई वस्तु ना रहे तो उस वस्तु के बारे में अगर हम कहें तो उसके बारे में जब वो सोचने समझने लगता है, है ना, चिंतन करने लगता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं परिकल्पनात्मक। एवं निगमात्मक चिंतन क्या होता है, जो नियम से उदाहरण की ओर जाने लगता है तो उसको हम लोग निगमनात्मक चिंतन कहते हैं, ठीक है। जैसे कोई रूल है तो उसको जब समझते हुए वो पालन करता है तो उसको हम लोग निगमनात्मक चिंतन कहते हैं। तो हाइपोथेटिक एंड डिडक्टिव थिंकिंग जो है इस अवस्था में विकास होने लगता होता है।
वो काल्पनिक रूप से किसी वस्तु या घटना के बारे में चिंतन करने लगता है कि वो किसी घटना, किसी चीज़ों के बारे में चिंतन करना इस अवस्था में शुरू करता है। देखिए, इस अवस्था में वो काल्पनिक चिंतन करता है, जबकि बाल्यावस्था में काल्पनिक चिंतन नहीं करता था। उसमें मूर्त के आधार पर करता है, इसमें अमूर्त के आधार पर करता है। ठीक है, तो आप लोग अंतर को भी समझते हुए चलेंगे। अंतर जब समझ में आ जाएगा तो आप लोग जरूर जो है इसको लिख लेंगे। ठीक है, अर्थात औपचारिक रूप से सोच का विकास होता है, उसमें अनौपचारिक रूप से सोचता, ठीक है, बाल्यावस्था में। इसमें औपचारिक रूप से जो है, इसमें क्या होता है, फॉर्मल रूप से थिंकिंग करना, यानी अमूर्त रूप से इसमें चिंतन करना शुरू कर जाता है। अब वो किसी भी समस्या का समाधान में तार्किकता एवं क्रमबद्धता बनाकर कर सकते हैं। तार्किकता, लॉजिकल एंड क्रमबद्ध, सिस्टमेटिक रूप से जो है वो किसी भी चीज़ों को वो समाधान करता है। ठीक है, वो जिन नियमों के द्वारा समस्या का समाधान करते हैं उन्हीं नियमों के द्वारा वो दूसरी भी समस्या को विकसित करने में करने के योग्य हो जाते हैं, बन जाते हैं। यानी कि अगर वो किसी भी समस्या का समाधान जिन नियमों के आधार पर करता है उस नियम का प्रयोग किसी दूसरे जगह जो है लगा के जो है उनके समस्याओं का भी समाधान करने के योग्य बन जाता है। ठीक है, किशोरावस्था में किशोरावस्था में मानसिक विकास की एक विशेषता ये भी है कि किशोरावस्था में नैतिक विकास का विकास हो जाता है। देखिए, किशोरावस्था में नैतिक विकास जो होता है वो चरम सीमा में होता है। इसमें सही गलत का जो है उन्हें जो है परख हो जाता है कि क्या सही है और क्या गलत है। ठीक है, वो समझते हैं कि अच्छा क्या है और बुरा क्या है। तो जब अच्छा और बुरा की समझ हो जाता है तो हम कहते हैं कि उनमें नैतिक विकास, मॉरल डेवलपमेंट हो चुका है। के बीच अंतर स्पष्ट करने लगते हैं। किशोरों में दूसरों के व्यवहारों एवं अंतःक्रियाओं के समझने की क्षमता काफ़ी बढ़ जाती है। वह जल्द ही किसी बात में छिपे हुए तथ्यों को समझ लेता है तथा कठिन से कठिन समस्या का समाधान कर लेता है। तो अतः किशोरावस्था में मानसिक विकास चरम सीमा पर रहता है। तो यहाँ पे हम लोग देखें कि मानसिक विकास जो होता है वो शैशवावस्था में कैसे देखें, मानसिक मान बाल्यावस्था में और किशोरावस्था में, तीनों को आप लोग जो है बार बार एक बार तीन चार बार जो है रीडिंग करके इसको पढ़ेंगे तब आप लोग को समझ में आएगा। और डिफरेंस जब आप करने कर लिए तो उसके बारे में आप लोग जरूर लिख लेंगे। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को मानसिक विकास का जो ये वीडियो था जिसमें तीनों चीज़ जो है कवर हो गया, शैशवावस्था, बाल्यावस्था भी और किशोरावस्था भी, तो आप लोगों को समझ में आ गया। और आप लोग कमेंट जरूर करें क्योंकि आपका कमेंट ही हमें मोटिवेट करती है वीडियो बनाने के लिए। ठीक है दोस्तों, फिर हम लोग नए टॉपिक में नए वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।